सबसे पहले दो मैं कासे मिलिशा फांडेशन जिनके हेड़कॉर्टर में इस वक्त में मौझूद हूँ उनकी इंतिजामिया खासर से भी शासाब से मेरे भी मुलाकात हुई जितना खुबसूरत मिजबानी, शफकत, महबद, नर्मी मेरे लिए बड़ी अदास की बात है कि मैं लहुर में इस फांडेशन के प्रोग्राम के अंदर आपके साथ मौझूद हूँ दिनिया के अंदर काम्याब लोग जो है, उनकी काम्याबी के रास क्या होते है या अगर किसी इंसान को काम्याब बनना है, तो वो क्या करे जिससे वो काम्याब हो जाए उनकी तरफ ये हमें दीन ने बड़ा असानी से बताया, जब ये कहा कि लगकाना लकुम फी रसुलिल्लाह उस्तिल्हसना, और बेशक्त रसुलिल्पाक स्लिल्लाह उल्हे लिए लिए भेतरीन नमूना है, काइनात की तारीख में, जब से ये नोन हिस्ट्री हमारे पास आई है, चाहे व हमारे एक्वाइड नौलिज से पहुँची हो, सिवाए रसुलिल्पाक स्लिल्लाह उल्हे लिए लिए रब के अलावा रबुलालमीन ने कहीं ये नहीं फर्माया, कि कोई और भी पर्फेक्ट मॉडल है, तमाम अंबिया अपनी उम्मत के लिए मॉडल होते हैं, नभी बाइ उसके रूerm को जिब लिए तब आड़ू नभी खल्क फर्माते हैं, बाइ डिफॉल्ट नभी क्यों सेलेक्टिड होता है? क्योंकि अल्ल्भ अब़ूल्ग ने उनसे काम लेना होता है और बाइ डिफॉल्ट नभी गुनाँ नहीं कर सकते। लेकिन जब हम कुरान पाक पढ़ते हैं तो हमें समझ आते हैं कि बहासियत बशर भी नवी से खता हो सकती है फ्राद आदम से खता हो गई फिर उन्होंने तौबा की हद्र अचुनुस ऐलएब प। मुसा औरहिए से बचाने में किप्ति का कटल हो गया उन्होंने तौबा की इस तरह हमें नभीओं की दौाएं मिलती حضرت ابراہیم علیہ السلام अपने वालिद की बक्षिश के लिए दुआ करते है मना कर दिया जाता है حضرت नुह علیہ السلام अपने बेटे के लिए करते है बशर की हैसियत के अंदर इंसान खता कर सकते है लेकिन नभी मौडल होते है और अल्ला तबारक अब टाला तफ्वीज फर्माते है इसलिए कि आप मौडल को फालो करोगे इनके स्टेप्स पे चलोगे काड़ाब हो जाओ और एसान अजीम है रबुलालमीन का कि रह्मति लिलालमीन को पर्फेक्ट मौडल कहेंगे बेजा कि आप जिस पहलो में जिस तरह से आप फालो करेंगे आप सक्सेस्फुल हो जाएंगे और मैं अपने इमान की तकाज़े को अपनी जाती बात कर रहा हूँ कि मैं यह समझता हूँ कि अगर मैं रसुल पाक स्लिए लिए वाले की सुन्नत पे जुस्तुजु भी करूँगा तो भी कामियाब हो जाओ अगर मैं जुस्तुजु भी करूँगा यानि अगर आपकी जो एकामात है उसकी अगर मैं जुस्तुजु भी करूँगा तो भी मैं कामियाब हो जाओ तो एक बात में जो कि मैं समझ में आ गई कि कामियाबी का तरीका एक यह होगा कि रोल मॉडल डूटा जाए अब वो रोल मॉडल अपनी अपनी इंडस्ट्री का रोल मॉडल होगा मेरे बहुत सारे कारोबार उस हर कारोबार का एक नेक रोल मॉडल होगा उसमें आप टेक्स्टाइल का कारोबार उठा लीजिए आप खाने पीने के कारोबार उठा लेजिए, आपका इस्ट्रक्शन को उठा लेजिए, आप ट्रांस्पूर्ट उठा लेजिए, आपका इंप्यूटर उठा लेजिए, आप डेटा स्वीचिंग उठा लेजिए, टेलेफोन उठा लेजिए, हर फिल्ड में दुनिया की तार तो अगर मुझे अपने कारोबार को चलाना है तो मुझे किसको फॉलो करना चाहिए कौन से वाले रोल मौले तो दोनों हो गए ना यानि मैं काम्याब वाले के जाके स्टड़ी करो या नाकाम्याब वाले के करो दोनों को स्टड़ी करना होगा और मैं आपको यह बताओं कि जो काम्याब लोगों को स्टड़ी करते हैं जो काम्याब लोग हैं दुनिया के अंदर वो सिर्फ काम्याब लोगों को स्टड़ी करत मैं पचास आजमियों की नाकामियों को पूछ के क्या एड़ करूंगा माइंसेट बता रहा हूँ मुझे पास होना है मुझे फेल नहीं होना अगर मेरी तबज्व फेल नहीं होना है तो मेरी बहुत सारी एनर्जीज उस बचाओ की तरफ काम कर रही है कि मुझे फेल नहीं होना इस पांचों हवास में से जो चीज भी आएगी इसको प्रॉसेस करना है मुझे सेहत मन रहना है मुझे बीमार नहीं होना और आप स्टड़ी कीजेगा अपने हास पास वो जो केगर बस में बीमार ना होजा तो उसके पास दवाईयों का अंबार होगा वहार पा कुछ नो कोई फांक रहा होगा यार ये खालो इससे ये कमना होजाए मैं वाइटामिन खालू, मैं मिनरल खालू, मैं केलशियम खालू मैं गैस की गोली खालू क्योंके मुझे बीमार नहीं होना और जिसको बीमार नहीं होना वो दवाईयों खालू और जो ये कहना है कि मिज़े सेहत मत रहना है उसके बाद दवाईयों नहीं है मेरे पास जो वक्त है देखिए एक बात बड़ी इंपोर्टन्ट है वक्त एक ऐसी चीज़ है जिसकी तकसीम के उपर कोई मबर्रा नहीं है दुनिया का काम्याब तरीन और दुनिया का नकाम तरीन वही 24 गंटे है वो अल्ला का कितने बर गुजीदा पेगंबर हो और उनका कोई मामूली से उम्मती हो दोने के पास वही 24 गंटे है ऐसे ही है ना तो अगर 24 गंटे ही है तो उस गंटे का बेदरी इस्तमाल क्या होगा कि वो भी पढ़ो जो नकाम हुए और वो भी पढ़ो जो काम्याब हुए या उनको पढ़ो जो काम्याब हुए और उनसे जो सीखा है वो बाकी वक्त में वो इस्तमाल करो काम करना चाह रहे हो, वो काम से पैचाना जाएगाज या नाम से पैचाना जाएगा यह mindset है, यह mindset है, मेरा काम ऐसा होना चाहिए फोर्शोर ब्रेंड इडिटी चाहिए फोर्शोर ब्रेंड के इंवेस्ट करना है फोर्शोर ब्रेंड के वो मार्किट करना है लेकिन जो देखें एक आरुबारी शक्स होता है हम लोग genetically अभी मैं शाभी का इंटर्व्यू कर रहते हैं कि हम लोग जिनेटिकली कारोबारी लोग हैं क्योंकि हम लोग देली ब्रादरी से थे हुआ पे सिर्फ धंदा सब बताया जाता है काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-काम-का तक पढ़ने दिया जाए यह महराज होती थी कि उसको मेंट्रिक तक पढ़ने दिया जाए यह जाए यह वाले साब से अच्छा एक अजीब गरीब तजाद हुआ मेरी वालता मरूम मरूमा ने मुझे एक मिशिनरी स्कूल में दाखिल करा दिया अब कहा तो आपका पढ़ने का कोई कुछर ना हो कारोबार की बाथ होती हो सारा ते और कहां बच्चे को दाखिल करा दे मिशिन्री स्कूल में उस जबाने में 4 आंये में जिन्दगी के 25 साल गुजारने के बाद मेरी बड़ी खायश ही होती है कि जहां वे भी मैं ऐसी और्डियन्स से बात कर सकूँ जो अर्दू समझते हैं, वहाँ खुल के अर्दू बनू ताकि अपनी इसला कर सकूँ ताकि मैं अपनी जुबान को बहतर जो है, वह कर सकूँ मैंने, अच्छा फिर शाद पढ़ने में बहुत अच्छा था, कभी ग्रेट्स के पीछे नहीं गया लेकिन जिंदगी के अंदर हमेशा scholarship के उपर, distinction के उपर, gold medal के उपर जो है वह रहा ग्रेट्स के पीछे कभी ने भागा लेकिन जिंदगी के अंदर मैंने हमेशा I have done my two masters, I have done two PhDs, I have done a lot of education जो हमेशा ya scholarship पे, distinction पे, gold medal है, so on and so forth बड़ी मुश्किन से metric हो गया, ninth class में वारिद साथ काम पे बीजाता था जो लोग कहते हैं कि जी child labor नहीं होनी चाहिए, मैं हामी हूँ child labor का मैं हामी हूँ child labor का जब रसूल पाक ﷺ बच्पन में बक्रियां चरा के काम कर सकते थे और वो perfect model है, तो उसके बाद कोई नई philosophy आएगी और मैं जहरे हैं क्योंकि मैं North America में रहा, मेरे textile का कारोबार रहा, मैं इंपोर्ट भी करता रहा, मुझे अच्छी तरह मालूम है यह धोका है आप 99 dollar की चीज क्यों यहां से बनवाते हैं, क्योंकि आपको 2 dollar की यहां से मिलें गिरículo 2 dollar की मिलेंगी, जब कोई बच्चा काम करेगा आप कि तेरह साल का बच्चा मैं, तो मेरे हां क्यों नहीं कर सकता है और वो बच्चा अपने वालिद्स के साहथ अपने बडों के साथ काम करके अपने घर के रोजगार के हाथ बटाए वो जादा बेदर है शिगरिट भी आथ अच्छा है दर अच्छा है क्वारि मेठ से परेते काम करें हाँ उसकी environment के ख्याल करें हाँ उसकी exploitation से बचने का काम करें लेकिन ये नारा के पच्चे को काम नहीं करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए पता फॉल्ड कहां पर आया है अभी शाह साथ से मेरी ये बात हो रही थी शादिया end program के अंदर इस तरह की मैंने recording में बात कई सीरियत तयवा ये बता रही है कि रसूल पाक चाहबा किराम वो थे जो आपका पसीना जमीन पे गिरने नहीं देते थे आपके लिए तयार थे कि खिद्मतगार आपके लिए काम करें आपको उम्मातुल मौमिनीन का साथ मौजूद था और रसूल पाक अपने घर का हर काम अपने हाथ से करते हैं वो टाका भी लगा लेते हैं वो सफाई भी कर लेते हैं वो आटा भी बून लेते हैं वो आग भी धहका लेते हैं वो बिस्तर भी बिचा लेते हैं ये खाम वाड़ों के लिए तो नहीं मेगाम दे रहे थे आरलगे निवाहर जो आदमी घर में काम करता है वह यादमी बहर की आदमी घर बहर काम आध है वह बहर सिर्फ बैठके अपनी नाकामी नाएहली को अल्लह की रज़ा समझ के बेठा रहता है क्यों हमारा वो कल्चर डिवेलप नहीं हो सका कि पर्फेक्ट मॉडल ने हमें ये मैसिज दिया था नभी आखिर खत्मी मरत्बत के बाद कोई रसूल नहीं आएगा कोई नभी नहीं आएगा लेकिन अल्लग के रसूल स्वेल ने फर्माया कि क्यामत के दिन इमानदार ताजिर मेरे साथ ऐसे होगा जैसे ये दो उंगली है ये है मकाम काम करने वाले का ताजिर का एंटर्पर्णूर का फर्पहले कि समझें हम ये एंटर्पर्णूर का जो लफ समझते हैं ये एंटर्पर्णूर क्या होता है क्या हर धंदा करनेवाला entrepreneur होता है? क्या हर plot पर plot बेज के करनेवाला entrepreneur होता है? क्या पैसे कमानेवाला entrepreneur होता है? वो शिख्स जो society को सोच वह काम शुरू करता है. जो अपने कारोबार के इंदर वो जो पैसा कमाएगा उसका इस्तैमाल में माश्रे की क्या भलाई होगी वो entrepreneur होता है कि उसके जहन JUST के अंदर यह होता है कि मेरे इस कारवर का impact क्या होगा सामने वाले को फाइदा क्या होगा मुझसे जो समान खरीद की लीगे जा रहा है उसके उसकी जिन्दगी कैसे बेढ़र होगी इसकी जिन्दगी कैसे वेतर होगी, वो entrepreneur होता है. मेरी पैचान मुल्टाइटास्किंग के हवाले से काफी बिचानी जाती है. कि इतने सारे feathers एक वक्त में एक साथ आजमी कैसे लगा सकता है. मैं मल्टिनेशनल कंपशनी का इसी तरह मैं डिप्लोमेट हूँ. पाकिसान के अंदर फिलिपीन कंट्री को रिप्रिजेंट करता हूँ तो मैं एक डिप्लोमेट भी हूँ. फिर मैं जिनेटिकली जैसे मैंने आपको कहा कि ना सिर्फ कारोबार करता हूँ लेकिन उस कारोबार से लोगों कैसे फायदा होगा, यह चीज ऐने गर में जरूर्ट狂 सिर्फ कुछई किर्स जों आपको आपको यहांपे बताने जा रहा हूँ जो मैंने किताब से मैं एक्स्ट्रेक किये हैं कारोबार की कामयाबी के या किसी भी पार्टिसिपेंट से जैसे आप लोग हैं तो उन्होंने उसे पूछे करें रख सब एक तो मल्टाइटास्किंग फिर एक साथ कारुबार करना नौर्ट अमेरिका यूरोप पाकिस्तान फिर टीचिंग ट्रेनिंग जो आपका मैशन है और ये कारुबार जब काम्याब होते है काम्याब की भी गौर कैसे होते हैं कि मैं रिस्ट टेकर हूँ मैं बेंकरप बिसनेश कुरीड़ता हूं बंद हुए मैं कारुबार खारीड़ता हम दुन्या में और उनको टन अर राउंट करता हूं तो उन्हें कहा कि यह सारे और यह जो आप सक्सस के जो गौर बता रह है ये आपने कहां से सीखें और वो सब मैंने बड़े फकर से उनको ये बताया कि ये मैंने अपने उस वालिदे मोतरम से सीखें जो कभी जिन्दगी में स्कूल नहीं गए तो अगर सिलिकोन वैली के अंदर पढ़ाने वाला टीचर गुर्व बता रहा है अपने उस वालिद के तो इसका मतलब यह है कि ये जो हिकमत है ये किताबों की महताज नहीं ये यूनिवस्टी की महताज नहीं है ये बाउंडरी वाल्स की महताज नहीं है तो काम्याब लोग जरूरी नहीं है कि वो डिग्री होल्डर्स हो, बहुत अच्छी बात है कि मेरी तरह डिग्री होल्डर्स भी मेरे वालिद साहब को जब मैंने कहा कि जी मैं आगे बढ़ना जाता हूँ, कॉलिज जाना जाता हूँ, तो उस पर खासा भुचाल आया घर के अंदर कि ये क्या होगे, बागी होगे, बागी होगे, 83 की मैं बात बता रहा हूँ, 83 की, बागी होगे, बड़ी मिश्किल से मैंने इंटर तक अपने ने दिया, एक दिर मैं उपर उतना था वाली साम ने जी मुझे कहां जा रहे हुए, बाबु किया दे था, बाबु ची अज पेपर हैं इम्तान देने जा रहा हूँ, काम पर कब आओगी, मैं रहे कहां कि जी, एक बजे पहुच जाओंगा, इतनी देर से क्यों आओगी, मैं र जी बाराभुजे पेपर ख़तम होगा, साइकल में है, साइकल चलाता हैं, आओगा तो मैं एक बजे पहुच जाओगा, तो मेरे वाली साम ने का जब जाहिर Чपा जाओगी तो देर से हनओगा, अगर जल्दी जाते तो जल्दी आवी जाते ने, मैं आपको सेट बता फिर खेर किसी तरह जब इंटर तक भी नहीं पहुंच पाई तो मुझे समझ में आया कि शायद तालीम का जो सिलसले मैं यहां पर शुरू करना चाहता हूं अपने लिए वो शायद मुम्किन नहीं होगा उस महुल की वज़े से अच्छा फिर मेरे वाली साब ने देखा कि यह बच्चा जो है यह बगावत पर उत्रा हुआ है और यह बढ़े बगर बाज आएगा नहीं उन्होंने क्या किया पैसे का मुझ खोल दिया 100 रुपया रोज पॉकेट माइए 100 रुपया रोज पॉकेट माईए 84, mid या 85, early bond is क्या दर डॉलर होता था सोलर रुपय का इससे काल्कुलेशन कर लें इन्पलेशन का इंग डॉलर इस सोलर रुपया है 100 रुपया है मुझ खोला पैसे का अच्छा जी फिर मैंने किया कि स्कॉलर्शिप्स के लिए अपलाई करना शुरू किया और मुल्क से बाहर निकलने का मकसद यह है कि यह बच्चा ताहयात गया तो पहला ने काम उन्होंने यह किया जो हमारे खांदान में होता था कि पहले इसकी रिश्टा तैय कर दो और मैं समझता हूँ कि अल्ला तबारगों ताला ने जिस तरह मुझे जीवन साथी दिया है शायर मैं इतना अच्छा फैसला नहीं कर सकता था जो मेरे वालदाने में लिए लिए किया तो एक तो वह उनने कहा कि है और फिर किराची से हैदराबाद ना जाने दें यह तो मुल्क से बाहर जाने कि सोचर वो भी अमरीका जहां से कभी बलट के वापिस ही कोई नहीं आता था उस जमाने में वह किये जाता था नहीं आउंगे अगर चाराज़ में से पूछए गाथा बेजए अगमत जो गया नहीं आया नहीं आया तो पहरें क्या हुआ जी वह फिर वालिज साहब से मैंने बैट कि बात कि कि जी मैंए पढ़ना चाहता हूँ और बाहर जाना अच्छा था उनने कहा के अच्छा मुझे समझाओ कि क्या करोगी मैं थे मेरे रिजएंट आने से पहले-पहले मेरे इस उचल हमेशा से बहुत अच्छे थे आई-ट्विंटी मेरे आचो की थे तो मैंने कहा कि जी मैं जाओंगा क्या करोगे मैंने कि मैं चार साल पढ़ोंगा चार साल पढ़ोंगा क्या पढ़ोंगे मैंने कि मैं कालोबारी पढ़ोंगा बिस्निस अड्मिस्रेशन पढ़ोंगा क्या अच्छा फिर क्या करोगे मैंने क मैं बापिस आउगा और मैं नौकरी करूँ अच्छा ये एक और बड़ा ऐसा बहुँ चाल था अच्छा उन्होंने मुझे कहा कि ये छे साल तुम पढ़ोगे जाहरे कुछ खर्चा भी होगे मैंने कहा जाहर है मैं काम करूँगा कुछ भी करूँगा गुजारा करूँगा कहलेंगे जब तुम छे साल पढ़के वापिस आओगे और तुम नौकरी करोगे तो तुम्हें तंखा कितनी मिलेगी उस जमाने में MBA की तंखा 3000 उपे मिलेगी तो जब मैंने वाले साहब को यह बताया कि जी मुझे 3000 उपे तंखा मिलेगी तो उन्हें का मुझे तुम्हें अभी मिलती है 100 उपे रोस तो जिस आदमी को 3000 उपे आज मिलते हैं वो मुल्क छोड़के जाएगा छे साल पढ़ेगा वापिस आएगा और 3000 उपे वापिस खमाएगा यह कैलकुलेशन समझ में आती हैं नहीं समझ में आती है क्योंकि मेरे फादर कहते थे कि MBA करने की क्या जरूरत है जब MBA को नौकरी दे सकते हैं तो अच्छा नहां जाहर है यह कैलकुलेशन में समझ में आती है जैसे अभी आइटन नीचे कोई बात हो रही थी तो कह रहे थे क्या होगा मैं रहे है कि एकॉनमी का बड़ा कैलकुलेट यहाँ पर करूं तो दो रुपे थीस पैसे आपकी आमदनी आपका इंफलेशन जो है वो डबल डिजिट हो चुक है जो कि वो म्रोज बारा के उपर टच कर रहा है ऐसा ही है तो दो रुपे थीस पैसे आपकी आमदनी है और बारा रुपे चीस हो गई महें 30% आपकी कर्रेंसी डिवैली हो चुकी है ऐसा ही है तो आपकी आमदनी है दो रुपे थीस पैसे आपका इंफलेशन है बारा रुपे आपका रुपी डेप्रीशेट हो चुक है है यानि आज आज यो आपकी जैप में पैसे तो उसकी थीस रुपे और कम हो चुके हैं और आपकी population growth है 3% plus के उपर नीचे जो जवाब आएगा वो आपका हिसाब हो किसी हिसाब में यह fit नहीं होगा दो रुपे 30 में से क्या माइनस करेंगे तो यही आलत मेरी उस वक थी कि मैं वाले साब को यह कैसे समझाओ कि मुझे 6 साल के लिए जाने दे और मैं आके 3000 पर कमाओंगा जो मैं अभी कमाता हूँ उनके साब से तो मैं कमाता हूँ क्यूंकि मैं काम भी जाता हूँ और मुझे देते भी तो में बस कोई आप्शन ही थे सेवा इसके कि मैं भाग जाओ मैं दौाई लेके उनसे कि जी मैं फिर भी अटेम्ट करना चाहता हूँ और मैं बालदेन की दौाओं के साथ इस मुल्क को 85 अरली 85 के अंदर रिज़ट आने से पहरे छोड़के गया पहली दफ़ा मुझे अपनी अवकात पता लगी अपनी हैसियत पता लगी वो लगजिरी जो इसमें मेरे घरवाले मुझे पाल रहे थे जिसके अंदर मैं चिक्केन और बटन और अंडे के नीचे बात नहीं करता था चावल को मैं गरीब आद्मी का खाना समझता था अल्णाव मैंने मुझे एसा जबर्दस एक्सपोजर दिया कि मेरी पहली हुराखी टोटा कंकी गीले चावल के अंदर नीबू निजोड के मैंने खाना काई मुझे जिन्दगी पता लगी कि भूग क्या होती है जब मैंने 15 दिन एक मील पढ़ने पे गुजारा की कि ये अल्ला का बड़ा हैसान था क्योंकि मेरे वालदेन खलाल रिस्क के ओपर मेरी तर्वियत की थी तो जिन्दगी के अंदर शाद अब कोई मुलक ऐसा नहीं बचा जहां मैं नहीं गया हूं ट्रेनिंग कराने के लिए या अपने बिजनस के लिए अल्ला ने हर उस बुराई से महफूज रखा जिसको आप सिगरेट, नशा, शराब ऐसे नहीं कि मैं कोई बहुत पार्सा था, मेरा हाथ ही कभी नहीं गया क्योंकि शायद वो घुटी के अंदर मुझे हलाल रिस्क की तर्वियत थी उसने शायद मुझे कभी उसकी तरफ जाने जो है वो नहीं दिया तो मुझे समझ में आया कि जिन्दगी क्या होती है, चैलेंजिस क्या होती है वाफिस जा नहीं सकते थे वाफिस थे जा नहीं सकते थे लगईली क्या हुआ कि अमेरिका के अंदर मेरिकन मेतोडिस चर्च.. आईएसबी भी आगई लेकिन स्कॉलर्श्प कम्प्लीट नहीं थे अमेरिकन मेतोडिस चर्च ने कहा कि अगर कोई ऐसा को.. हमारी उन्युवस्टिय है फिल्लिपीन से के अंदर American Christian University जो भी फिलिपिन Christian University एकलाती थी बात में और उने का अगर कोई ऐसा कोर्स है जो आपके कंट्री में अवेलेबल नहीं है तो उसको पर स्कॉलर्शिप कंप्रीट बिल सकती and that brought me the idea कि उसको एनिदी के अदर computer engineering होती थी computer science नहीं होती थी तो मैंने का इसी मैं अद्मिशन ले लो मुझा ख्यार वो scholarship मिल गए जहां से मेरी education जो है वो start हुई and 1990 early 1990 जब मैं पाकिसान वापिस आया तो I was the first gold medalist computer science graduate of Pakistan वाले साब समझे घूंबिर के आगे अच्छा वो जब यह पता लगा कि पाकिसान के पहले gold medalist आ गया है computer science के उनर बड़े-बड़े features और magazine पे दो page और यह लगा कि और बड़ा हुआ मैं शाम को घर पे आया तो घर में बड़ी रौनक हुई है लोग अम लोग दैरे देली ब्रादरी के हैं अगर हम अगर किसी को घर पे बुलाना हो कि आप शाम को मेरे साथ खाना कहाएं तो सत्ता राज में minimum होंगे मेरे वली में ग्यारा सो लोग थे तो यह मतलब इदी आएंगे क्योंकि आप छोड़ नहीं सकते किसी पर प्रादरी के आप तो बड़े फकर से गरवाले भी बैठे वे थे सब बैठे वे तो प्रकात प्दरी क्या हो कि अप फूल भी थे आए थे तो उस दर बारे बात हो रहे थे उस दिर मेरे गरवालों को पता लगा कि मैं पढ़के आया वाली साब ने का यह बहुत अच्छी बात है उस वक दो क्योंके फैमिली होती है फैमिली एरेज़ करती है फैमिली होता है फैमिली से सब्सक्राइब और यह हमारा समाजी सरमाया है आज यह टुबर का मन जो है यह मेंटल हैट के उपर जो इस वक ठीम थी वटाट है ओशन की वो खुदकुशी के तदारुख था और हमारे मुल के अंदर अगर दूसरे मौालिक के मकाबले में खुदकुशी कम है तो उसके अंदर एक रीजन तोहीद है और दूसरा समाजी सरमाया है यह हमारे family relations है जो हमारे social relations है यह तदारुख है जिसे इनसान अपने जिन्दकी जो है वो से हाथ नहीं दोता अपस पर तो मैंने इनको का कि जी मेरी खायश यह कि मैं अपने पैसों से शादी किनना चाहता हूं तो मुझे थोड़ा सा टाइम दे और उनका वक्त नहीं हैं तो मुझे अगली फ्लाइट मैंने पकड़ी और अगली मैं अविरा अमेरिका मैंने काम शुरू किया कैनिडब अपना में सेट अप किया जिसतरह मैं अपने पैसों से शादी करना चाहता था वहां से वह वापिस आया वालिद साब को जो है कहा कि मैं अपने पैसे बहुत नाराज़ियों के बाद शादी हुई क्योंकि हमारे हाँ बड़ी बहुत सारी रसुमात थी जोड़ा मामू का होता है पते खाना किसका होता है किसका क्या होता है और जारे उनी के खाहिश का होता है, हम वन शादी बिलीवर हैं, तो हम इसलिए चाहते हैं कि कुछ खाहिशात अपने अपने इसाफ से जह हो की जाएं, बड़े इंस्पिरेशन होती है न, पिरिंट शार्ल्स की शादी देखी थी, लेडी डायना का ड्रेस देखा था, जहन मे यह था कि मेरी भी विगम होने वाली लेडी डायना का ड्रेस पहन के आ रही हूँ, पीछे इतना लंबा वो चल रहा हूँ, आइडिया पेश किया तो ख्यामत आ गई, थोड़ा फाइट करते रहे हैं, पहली दफाँ चांस यह था, अपने पैसों से कर रहे हैं, तो कहा के, और है का जीज, यह तो वाइट कलर का जोड़ा, यह तो हमारे हाँ, कुछ होने के बाद पहना जाता है, यह अभी से यह कैसे होगा, अब वो फाइट ऐसा था, कि समझ कुछ नहीं आ रहा था, वेरल, थाइलेंट भेजा गया, वो पिंक, कन्वर्ट होके वापिस आया, सोयर Q Muni and so forth, समझाने में वो बकसे जी ता है, कि जो रिस्क टेकर होता है, जो डिटर्मेंट होता है, जिसने फैसला कर लिया है, कि मुझे हर हाल में वो करना है, अगर बैसमुद काम यह है, कि मैं घलत क्या करना था, कि अपने पैसा से शाद नहीं करना था, लेकि बाद वह पैस अब शायद इसको नहीं रोख सकेंगे, अब शायद इसको नहीं रोख सकेंगे, फर्ग था हम लोग जीवलर्स थे, हमारे हाँ वो पराणा कॉंसेप्ट था कि कस्टमर को कुछ न दिखाया जाए, नीचे एक तैखाना होता था, उसमें नीचे जाता था बंदा, एक सैट लेक आता था, वो दिखाता था, फिर पैक करता था, फिर नीचे जाता था, फिर आता था, फिर नीचे जाता था, फिर आता था, पाकिसान में पहरी दफ़ा, हम ये कॉंसेप्ट लेके आए, पहला मौल कराची के अंदर पाक टावर जो है बना, पहरी दफ़ा ये कॉंसेप्ट कि सारा जूलरी खोल तो शिशे के रिए शोकेस में रखे और सब दिखा लो अब ये टोटल वो डिस्रप्शन थी उस जमाने के आप कह सकते हैं कि जूलरी का कारवार ऐसी भी हो सकते है और ये वो फर्ग था कि foundation of जो हमने सीखा और new innovation, modernization जो हमने मकरिब से सीखा, that we become the first ISO 9002 Jewelers of Pakistan. तो ये वो फर्ग होता है जब आप जमाने के साथ चलते हुए अपनी innovation को upgrade करते चले जाएं और उस foundation के उपर अपनी ये नई चीज़ें एड़ करते चले जाएं तब आपको समाझ में आता है कि कारोबार करने लिए होगा, फिर ये सिलसला अल्ला का शुकर है, जो है वो कभी नहीं रुका, आज तक भी जो है नहीं रुका, तीसरी क्लास के अंदर मैंने पढ़ाना शुरू किया था, जब मैं तीसरी क्लास में था, क्योंकि चार आने के अंदर मेरे किताबे बढ़ने के खायश पूरी नहीं हो सकती थे, क्योंकि मैं शिनरी स्कूल का बच्चा था, महले के अंदर ऐसे बहुत सारे और लिखना और सिखाना और पढ़ाना और कुछ पड़ा लिक्षा बच्छा थो तो तो महभदों के खतूद भी मैं लिखा करता हैं ज Tina इंटरनेट भी नहीं था वाटस으니까 फून भी नहीं था इसी खतों के जरीए मेंसिज गो दिया जाता था उम्हाद तो मैं पाकीजा मुभबत की बात कर रहा हूँ, बीवी चली गई है, वापस नहीं आ रही है, घर वाले नहीं भेज रहे हैं, तो वो कहते थे, लिखो, अब वो बिचारे मुझे डिक्टेट करते थे, और मुझे वो याद है, वो कहलेंगे, उन्हेंने मुझे अच्छी तरह याद है, वो मुझे इस पर बड़ा रहा है, मारा तो शक्स को बसने का, खुदारा वापस आजा तेरे वगार मैं कैसे रहूँ अब मुझे कह रहे हैं कि, इमरांज ये लिखो, अब मैं सोच रहे हैं, ये कैसे लिख रहे हैं, ये ट्रांसलेशन और ट्रांस्फॉर्मेशन इस खत के अंदर कैसे होगी, लेकिन पढ़ते ही, सम्हाव, क्योंके एक नेक नियती थी, मैं चाहता था, घर बस जाए, वीवी आगे, उसका रुकसान मुझे यह हुआ कि मैं मशूर होगी, काफी वक्त मेरा इस खतो किताबत में दूसर होगी, जो है वो, जो है वो गुजरता था, सो, पॉइंट ये है कि, अल्ला का बड़ा इसान ये है कि, जिन्दगी के अंदर, जब से, जैसे मैंने का तीसरी क्लास क जो मुझे अर्लियस मेमोरी मेरी विकॉल होती है, मैंने पढ़ना और पढ़ना आज की लेट तक नहीं छोड़ा, ऐसा मेरी लाइफ में कोई टाइम ने गुजरा जहां मैं कभी भी इन्रोल्ड ना रहा, मैंने अपने वो तालिब इल्म का स्टेटिस कभी नहीं हटाया, तो अगर आपको अच्छा उस्ताद बनना है, अच्छा लीडर बनना है, तो जब तक आप नॉलिज सीकर नहीं बनेंगे, जब तक आप तालिब इल्म नहीं बनेंगे, जब तक आप अच्छे उस्ताद नहीं बनेंगे, अब ये पैशन है, प्रोफेशन नहीं है, पैशन है, प वोलंटियर्स कॉंप्रोमाइज नहीं करता है। इसी जब मैने उनिवस्टीज के लिए प्रोग्रेम्स बनाएं। किराची उनिवस्टीज के लिए बाएं। जहां मेरे एकिए साल के प्रोग्रेम्स पढ़ाया जाते हैं। वहां पर मेरी अपनी टर्मस और कंडिशिंज होती है। इसींवस्टी जिचिए की टेंटिशिंज संथ यहां मनता में। क्योंकि मैं टेकनोलीजी ट्रांसफर करता हूं। मैं यहिए ज्दिद्ध ब blueberry लंइं। आपकी इनिश्टी में 50% है, मेरी क्लास 75% पासिंग मार्स आपके हाँ 50% attendance है, मेरे हाँ 95% attendance है आपके हाँ semester system है, मेरे accumulative per day result accumulative system है पढ़वाना है, पढ़वाईए नहीं पढ़वाना है, तो मैं नहीं पढ़ा हूँ क्योंकि ना आपसे मैं कुछ ले रहा हूँ जिन्दगी में मैंने पढ़ाने काश तक कभी बैसे नहीं ले तो फिर मैं क्यों compromise करूँ फिर मैं, यारी मेरा सवाल basically ये था कि अगर आप जरूरत बन जाएं अगर आप जरूरत बन जाएं किसी भी market के अंदर तो हो नहीं सकता कि आपकी product और services लेने वाला ना सवाल ये कि जरूरत कैसे बने ये study कैसे हो कि जरूरत कैसे बने